Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपके tecno camon air 2 Plus में यदि चार्जिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आती है तो आप उसको किस तरह से सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों, आप ये मत समझना कि मैं आपको इस डायरेक्ट आपको यह सॉल्यूशन बता रहा हूँ इस बोर्ड से तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि मैं आपको बताने के साथ साथ इसमें समझाने भी वाला हूँ कि आपको यहाँ पर चार्जिंग का जम्पर कहाँ पर लगाना है और कहाँ पर नहीं लगाना है और कहाँ पर कितना वोल्टेज आता है, कहाँ पर कितना नहीं वोल्टेज आता है, इसकी कंप्लीट जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। तो दोस्तों, हम यहां पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए यदि इस वीडियो से आपकी ज़रा सा भी अगर हेल्प होती है तो। दोस्तों, यहाँ पर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं, यहाँ पर ये हमारा बैटरी कनेक्टर है। ये बैटरी कनेक्टर के पास में ये वाला कनेक्टर है, इसको हम B2B connector बोलते हैं। B2B connector इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये दो बोर्ड को कनेक्ट करता है, बोर्ड टू बोर्ड। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जो चार्जर सॉकेट जो वोल्टेज आता है, हमारा प्लस का जो वोल्टेज आता है वो इस कनेक्टर के इस वाले पॉइंट पर आता है। ठीक है, और उसके बाद जाता है हमारे इस टेस्ट पॉइंट पर। दोस्तों, आपको मल्टीमीटर को 20 DC volt पर आपको सेट करके यहाँ पर आपको वोल्टेज चेक करना है। यहाँ पर आपको जो चार्जर सॉकेट पर जो वोल्टेज आता है, जो 5 वोल्ट के समथिंग होता है, वो सेम वोल्टेज आपको यहाँ पर मिलना चाहिए। अगर आपको यहाँ पर वोल्टेज नहीं मिलता है तो आप चार्जर सॉकेट के प्लस वाले पॉइंट से लेकर आप यहाँ पर जंपर कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों, अगर यहाँ पर आपके वोल्टेज आ रहा है और उसके बाद भी आपका मोबाइल चार्ज नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको इसके बैक साइड में आ जाना है। ये सिम ट्रे है, सिम ट्रे की इस तरफ इसके बगल में ये वाला जो सेक्शन है ये चार्जिंग सेक्शन है, जो यहाँ से इस वाले पॉइंट से ये वोल्टेज आता है हमारे इस वाले कैपेसिटर पर। ठीक है दोस्तों, ये चार्जिंग की लाइन है। यदि दोस्तों अगर ये कैपेसिटर शॉर्ट हो जाता है तो भी आपका मोबाइल चार्ज नहीं होगा, चार्जिंग लाइन में शॉर्टिंग दिखाएगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये इस NC point में चला जाता है और उसके बाद हमारे इस OVP IC में चला जाता है। इसको मैं बाईपास करना बताऊँ दोस्तों आपको। देखो, यदि दोस्तों आप पहले आपको यहाँ तक वोल्टेज चेक कर लेना है। अगर यहाँ तक वोल्टेज आ रहा है तो आपके पीछे का सर्किट ओके है और उसके बाद ये IC output देती है इस वाले कैपेसिटर पर। जो वोल्टेज आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा वो सेम वोल्टेज आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है और यहाँ पे नहीं आ रहा है तो आप इस वाले पॉइंट से लेकर आप डायरेक्ट इस वाले पॉइंट पर भी जंपर कर सकते हो। ये OVP IC bypass हो जाएगी। ये OVP IC एक तरह से फ्यूज़ का काम करती है। यदि इसमें चार्जर से ज़्यादा वोल्टेज आता है तो ये IC short हो जाती है और जिससे आगे का सर्किट डैमेज होने से बच जाता है। इसलिए यहाँ पर ये OVP IC लगाई जाती है। और दोस्तों अगर यहाँ पर आप जंपर कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। और उसके बाद आपको चेक कर लेना है कि यहाँ तक आपका वोल्टेज प्रॉपर आ रहा है या नहीं आ रहा है। फाइनल पॉइंट ये वाला कैपेसिटर है दोस्तों, या जो सॉकेट पर वोल्टेज मिलता है वो सेम वोल्टेज यहाँ पर मिलना चाहिए, यहाँ पर वोल्टेज की कोई कटौती नहीं होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों, यदि देख सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों ये वोल्टेज चला जाता है इस वाली आईसी में, और उसके बाद जैसे ही इस आईसी के अंदर ये वोल्टेज जाता है तो ये आईसी वीबेट के वोल्टेज को बनाती है जो 3.7 से 4.2 के बीच होता है। इस वाले कैपेसिटर पर आपको 5 वोल्ट के समथिंग मिलेगा। और उसके बाद ये आईसी इस वाले कैपेसिटर पर आउटपुट करेगी जो 3.7 से लेकर 4.2 तक होगा, जो आपको इस वाले कैपेसिटर पर मिलेगा, ठीक है दोस्तों। अगर इस वाले कैपेसिटर पर आपको वोल्टेज नहीं मिलता है तो समझ लीजिए आपकी ये आईसी में दिक्कत है। यहाँ पे आप आउटपुट चेक कर लीजिए और उसके बाद इनपुट यहाँ पर चेक करना है, ठीक है। अगर ये आईसी आउटपुट नहीं देती है तो आप इस पर हल्का सा पेस्ट लगाकर हीट कर सकते हैं, क्योंकि वाटर डैमेज के कारण ऐसा हो सकता है और उसके बाद भी नहीं होता है तो एक बार आप इस आईसी को निकाल के रिबॉल करके वापस लगा सकते हैं। उसके बाद भी नहीं होता है तो फिर आईसी चेंज करनी पड़ेगी। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसके बाद सीधा आ जाता है हमारे इस बैटरी कनेक्टर के ऊपर की साइड में ये एक नन्हा सा कैपेसिटर लगा हुआ है, इस वाले कैपेसिटर में आ जाता है। और उसके बाद इस डायोड में जाता है और इस डायोड के बाद इस एनसी पॉइंट में जाता है और उसके बाद इस कैपेसिटर से होता हुआ सीधा इस टेस्ट पॉइंट से होता हुआ सीधा हमारी इस बैटरी कनेक्टर पर आ जाता है। तो दोस्तों हमारे tecno camon air 2 Plus में ID3K इसमें चार्जिंग का जो वेज होता है कुछ इस तरह से वर्क करता है, जिसे आप स्टेप बाय स्टेप चेक करके अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।